लो ईब्लटोंग्ट, आज हम बात कर2ंगे क्योबाइट रचेर अबारे में इसे अला लॉव इंट्रेप्मेंट भी कहते हैं यांनि कि अल्ना नस्का दब जाना क्योबाइटल टनल के वहा तो इसे कहते हैं क्योबाइटल टनल शिंट्रोय मै poss इस वजह से होता है अलनार नव कहां पास करती है, क्यूबाइटल टैनल कहां होता है, कैसे दबती है, क्यों दबती है, इन सब के बारे में हम पात करेंगे. तो क्यूबाइटल टैनल एक ऐसी विमारी है, क्यूबाइटल टैनल सिंड्रोम, जिसके अंदर आपकी जो अलनार नव है, कूनी की लेबल पर डब जाती है, और इसकी वज़े से आपको हातों में दर्थ, कमजोरी, जंजनाठ, सूनापन आने लगता है. तो क्यूबाइटल टैनल सिंड्रोम, जहां आप गोलाई देत रहे हो, वही है क्यूबाइटल टैनल सिंड्रोम, और यहां से अलनार नस तब गई है, उसका कंप्रेशन हो गया, वो ट्रैप हो गई है, और इसे कहते हैं अलनार नर्व इंट्रैप्मेंट. अब ऐसा क्यों होता है? इससे पहले जानते हैं अलनार नर्व क्या है, यह कहां पाई जाती है? अलनार नर्व जो है आपकी ब्रेकिल प्लैक्स जो आपके गर्दन के उपर से निकलती है, जो आपके उपर से गर्दन है, वहां से निकलती है और यहां से नस आती है हातों के अंदर की तरफ, अंदर की तरफ और कोनी के पीछे से अंदर से निकलते हुए आपके हातों को त पहुचाती है यानि ये गर्दन से आती है और आपके हातों थाक सप्लाइ करती है तो जब इस नस का क्यूबाइटल टनल वारे हिस्से पे पिंच हो जाती है जब कंप्रेस हो जाती है जो आपके कोनी के पीछे की तरफ अंदर की तरफ पाए जाता है तो इसे कहते हैं क्यूब र Trutal corporal syndrome लार नस जो है वो मारी बहुत हैं हमारी आब काथों की तो यह आन नोनो क्या घ़ैस है जो उपडेश्य एक चल्चे है जो उपरसे acostum से निकलता है और यहां से नस आती है के हाथों में अंदर की तरफ कोनी के पीछे से अंदर की तरफ से निकलते हुए आपके हातों तक आती है और यह आती है आपके little finger यानि सबसे छोटी वाले उगली और आपके ring finger की आदे वाले हिस्से तक यानि अंदर की तरफ half जो है आपकी ring finger वहां तक यह supply करती है तो alarm nerve दो जगे दब सकती है अगर यह कुनी पर दबती है alarmus तो जब वह कुनी के वहां दबती है तो इसे कहते है इस बिमारी को cubital tunnel syndrome और अगर जब यही alarmus आपके कलाई के हिस्से पर दबती है कलाई के level पर दबती है यानि कि जहां guidance canal पाया जाता है जब वह उस हिस्से में कलाई के हिस्से में वहां guidance canal में दबती है तो इसे कहते है guidance canal compression तो alarmus दो जगे दब सकती है एक cubital tunnel पे उसे कहा है cubital tunnel syndrome एक guidance canal पे उसे कहते है guidance canal compression तो यह alarm जब हमारे कोनी में अंदर के पीछे के तरफ से निकलती है और यह इसे कहते है medial epicondyne जो हमारी arm bone है humerus उसका सबसे नीचे वाली हिस्सा तो जब वहां से बिलकुल निकलती है छोटे से हिस्से से एक spot से उस spot को funny bone भी कहते हैं तो वहां उस funny bone के हिस्से में जैसे आप देख रहे हैं वहां skin के हमारी तवच्चा के बहुत जादा करीबी होती है यह नस जिस वैसे patient को एक अजीब सा sensation फील होता अगर यह यहां दबती है तो इसे कहते है cubital tunnel syndrome जैसे आप डाग्राम में देख सकते हैं यह हमा हमारी नीचे वाली हड़ी है रेडियस अलना और हमारी मास पेशी आगे उपर बाइसेप्स मजल फिर अलनार को लेटरल लिगामेंट है हमारे अलनार्नस के posterior and intermediate anterior और यह यह यहां अलनार्नस निकल रही है हमारे कोनी के अंदर और पीछे वाले हिस्से से अब अगर आपको यह compression हो रहा है कि vital tunnel में तो आपके हातों के अंदर की सत्य सुन हो जाएगी यानि हातों के अंदर के हिस्से में और छोटी उंगली और आपके ring finger आदी मतलब अंदर की तरफ की आदी मतलब डेर उंगली में यह दिक्कत देखी जाती है यह दिक्कत अंदर की तरफ और बाहर की तरफ दोनों तरफ देखी जाती है जब यह cubital tunnel में तब जाती है यानि कि डेर उंगली में दिक्कत आती है दर्द, सुनापन, जंचनाट, सुई चुबना, चीटी चलना, पिन चुबना वैसा patient को महसूस होता है जब यह अना नस आपके guidance canal के यहां दब जाती है तो इसमें patient को सिर्फ अंदर के भाग में दिक्कत महसूस होती है बाहर के भाग में नहीं होती है क्योंकि वहां बाहर के भाग में कलाई के पीछे से आपकी दूसरी नस निकलती है तो आगे की तरफ जब यह guidance canal में दबती है तो patient को सिर्फ आगे के हिस्से में जंजनाय दर्द महसूस होता है सुनापन जंजनाटा पर जिस वाज़े से grip भी अच्छी नहीं हो पाती patient को और mass patient की बहुत ज़दा कमजोरी हो जाती है अब बात करते हैं इनके कारणों की कि यह nurse क्यूं दबती कि इन कारणों की वज़े से कौनी के बल पे दब जाती है क्यों बाटन टैनल में दब जाती है तो जब गंटों आपका हाथ ऐसे रखता है तो उस जगे पे आपके कोनी के पीछे वाले हिस्ते के वहाँ से चुर्नस है वो दब सकते तो यह भी एक कारण हो सकता है और कारण है जब आप लंबे समय तक अपने mobile phones चलाते हो या फिर लैपटॉप पे काम करते हो जो जो कम्प्यूटर पे काम करते हो या फिर किचन पे जो लेडीज बुकुल एसे सो जाते हो अपने हाथों के उपर तक्या रखे और दबांके सुझाते तब भी नस दब सकती है इन कारणों की वज़े से भी नस जब दब जाती है तो क्युबाइडर टैनल से इंड्रोम की पेशन को दिक्कत आती है इसके कि कौनी के बल पर कुछ अ यजय की टुक्रणे लगते हैं जे नसब पे प्रेशर पढता है और इस वज़के इस वजह से भी अनलान दब सकती है तो यह से और पिशेंट को अगर ऐसे रुमी दिखकत है रुष Anda is एक टुकड़े निकल रहे है इंदर की साथ ही सबसे छोटी वाली अंगली और देढ़ किरिंग अंदर की तरह इसमें आपको बिल्कुल महसूस नहीं होता कोई च्यूवता- कोई चुछूता है तो आपको कारणों की वज़े से होता है इसके बारे में इससे अगले वीडियो में हम बात करेंगे कि क्या लख्षन देखने को मिलते हैं इसका कैसे पता किया जाता है X-ray से CT scan MRI से जाती जात इसको सबस्यादर इसके किस्म में है